जो फैंस हैं वो हमेशा चाहते हैं कि शहनाज गिल के प्रोजेक्ट्स आदे रहें वो शहनाज गिल को देखते रहें और शहनाज गिल को देखने की चाहत उनके मन में हमेशा ही रहती है वो comment box में आ आकर जरूर पूछते हैं शहनाज गिल के projects के बारे में लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो negativity फैलाने के लिए भी comment करते हैं कि शहनाज आखिर कर क्या रही है इतने time से कोई project नहीं आया है तो हम बात करेंगे facts को लेकर और सारे सबूतों के साथ कि शहनाज गिल किस तरह चुनाव करती हैं अपने projects का और कब और कैसे उनके आने वाले projects हम सब के सामने होंगे तो आप वीडियो में end तक मेरे साथ बने रही है लेकिन उससे पहले आप प्लीज मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजे फैंस तो हमेशा फिक्रमन रहते हैं यार शहनास के लिए कि उनके projects कब आएंगे लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो negativity फैलाते हैं वो comment में आकर कहते हैं कि तेजस्वी नागिन का किरदार निभा रही है मायरा कहीं पे कोई song कर रही है तो शहनास क्या कर रही है तो भाई उन लोगों को हम बता दे कि आपके इन negative comments का हम fans पर कभी कोई असर नहीं पड़ता लेकिन बताने की बात आई है तो projects के बारे में भी जवाब दे ही दिया जाए नागिन शो के लिए lead actress का रोल निभा रही है तेजस्वी प्रकाश और जिसके लिए fans उन्हें बहुत जादा हाइप करते है तो वो आप करिए अगर तेजस्वी आपकी आइडल है तो आप उन्हें जी भर के हाइप करिए हमें उस पास से कोई फर्क नहीं पढ़ता कोई लेना देना नहीं है लेकिन कुछ बातों की सच्चाई आप तक पहुँचाना जरूरी है और जो लोग सवाल उठाते हैं शेहनास के projects के बारे में उन्हें भी ये facts बताना बहुत जरूरी है तो हम आपको यहां यह बता दे कि तेजस्वी प्रकाश नागिन के इस रोल के लिए मेकर्स की पहली choice नहीं थी बिल्कुल नहीं थी और दूसरी बात लोग माहरा शर्मा के projects को भी शेहनास से बहुत जादा compare करते हैं तो यहां हम आपको यह बताना चाहते हैं कि नागिन का रोल पाना चाहती थी माहरा शर्मा जिसके लिए वो audition के लिए भी गई लेकिन मेकर्स ने उन्हें reject कर दिया क्योंकि मेकर्स नहीं पसंद कर पाए माहरा की over acting मेरा मतलब है acting को अब हम बात करते हैं शहनास गिल की शहनास गिल first choice थी नागिन शो के लिए प्रथा के character के लिए जी हाँ guys lead actress के रोल के लिए पहला offer गया था शहनास गिल को मेकर्स चाहते थे कि शहनास नागिन शो करें और उसमें lead actress का रोल निभाए लेकिन शहनास गिल टीवी का शो अभी नहीं करना चाहती है उनकी choice कुछ और है उनके जो plans है वो कुछ और है इसलिए उन्होंने इस शो के लिए मना कर दिया और शहनास चाहती है कि वो बहुत सारा time अभी family के साथ बिताए उनकी ममी के साथ बिताएं रीटा अंटी के साथ बिताएं that's why उन्होंने इस शो के लिए मना किया है तो भाई माहरा शर्मा और तेजस्वी प्रकास जीने हमेशा लोग शहनास से compare करते हैं और projects की बाते हमेशा बीच में लेकर आते हैं तो उन्हें उनका जवाब बहुत अच्छे से मिल गया होगा हमारे इस वीडियो के जरिये और हम आपको ये बात बता दे कि शहनास के पास बहुत सारे शोस के offer आते हैं अब ये शहनास की choice पर depend है कि उन्हें कौन से show करने है या कौन से नहीं करने है फैंस का काम है बस शहनास को support करते रहना और वो हम हमेशा करेंगे वैल गाइस क्या कहना चाहते हैं आप इस बारे में comment करके हमें जरूर बताएगा वीडियो को like channel subscribe जरूर करतीचे का thanks for watching